A piggy bank, piggy bank का मतलब हम एक गुल्लक के बारे में बात कर रहे हैं। तो जैसे ये एक गुल्लक है, ठीक है, तो किसी भी तरह की एक गुल्लक हो सकती है, उसके बारे में बात कर रहे हैं, उसको हम piggy bank बोलते हैं। सो ये क्वेश्चन कहता है a piggy bank contains hundred fifty p coins, fifty one rupee coins, twenty two rupee coins and ten five rupee coins. तो उस गुल्लक के अंदर पचास पैसे के सौ coins हैं, एक एक रुपये वाले पचास coins हैं, दो रुपये वाले बीस coins हैं और पाँच पाँच रुपये वाले दस coins हैं। तो इसको मैं यहाँ लिख लेता हूँ, number of fifty p coins, fifty p coins मतलब फिफ्टी पैसा वाले coins, वो कितने गिवन है, hundred. Number of one rupee coin वो कितने गिवन है हमें, फिफ्टी। उसके बाद टू रुपी coin हमें कितने गिवन है, वो हमें गिवन है ट्वेंटी। और number of five rupee coin वो हमें कितने गिवन है, वो हमें गिवन है टेन, ठीक है। तो टोटल coins कितने हो गए, सबसे पहले तो आप ये काउंट कर लो। तो टोटल coins हो गए hundred, hundred fifty, hundred seventy, hundred and eighty. तो वन हंड्रेड एंड एटी हमारे पास हो गए टोटल coins, ठीक है। उस गुल्लक के अंदर इतने टोटल coins हैं। अब आगे ये कहता है if it is equally likely that one of the coins will fall out when the bank is turned upside down. Okay, इसके कहने का मतलब ये है कि इस गुल्लक को अगर जैसे हम पैसे निकालते हैं ना ऐसे उल्टा करके, तो यहाँ से पैसे निकालते हैं, राइट। तो ये कहता है कि ये मान लो कि किसी भी coin के इस गुल्लक से बाहर निकलने के जो चांसेस हैं वो बराबर है, ठीक है। It doesn't matter कि किसी का साइज़ बड़ा है या छोटा है। उसने बोला कि आप यूँ मान लो कि इनमें से कोई भी coin इस गुल्लक से बाहर निकले, सबके चांसेस बिल्कुल बराबर हैं, ठीक है। तो हमें क्या फाइंड आउट करना है, what is the probability that the coin will be a fifty paisa coin. तो पहला पार्ट हम सॉल्व करते हैं। सबसे पहले हमें ये Probability निकालनी है कि जब गुल्लक को उल्टा करके हम एक coin निकालने की कोशिश करेंगे उसमें से, तो क्या चांसेस हैं कि जो coin बाहर निकलेगा वो एक फिफ्टी पैसा coin होगा। सो, हमें Probability निकालनी है कि जो coin हमने बाहर निकाला वो फिफ्टी पैसा coin होगा। तो उसके लिए सबसे पहले मुझे ये पता करना है कि इसकी टोटल पॉसिबल आउटकम्स कितनी होंगी। देखो टोटल पॉसिबल आउटकम्स तो इसमें वन हंड्रेड एंड एटी ही होंगी, ठीक है, क्योंकि जितने सिक्के हैं उनमें से कोई भी सिक्का बाहर आ सकता है, तो हर coin का बाहर निकलना एक आउटकम है, ठीक है। तो कोई सा भी सिक्का बाहर निकल सकता है, तो इसलिए जितने coins हैं उतनी ही टोटल पॉसिबिलिटीज़ हैं, यानी कि उतनी टोटल पॉसिबल आउटकम्स हैं।
अब हमें Probability निकालनी है कि जो सिक्का बाहर निकलेगा वो 50 पैसा का होगा। तो डिपेंड करता है कि 50 पैसे के कितने coins हैं उसमें। 50 पैसे के coins हैं इसमें 100, और इसको मैं 180 से डिवाइड कर दूंगा तो यानी कि ये मेरे पास आ जाएगा five by nine is the answer. इसको सॉल्व करोगे तो इतना आ जाएगा। That's it, ये Probability आ गई इसकी। मैं फिर से बता देता हूँ, देखो 50 पैसा, 50 पैसा के कितने coins हैं, 100 coins हैं इसमें, तो यानी कि 100 आउटकम्स ऐसी हैं जो इसकी फेवर में है। तो हमें सिर्फ ये फाइंड आउट करना होता है कि जिस इवेंट के बारे में बात कर रहे हैं उसकी फेवर में कितनी आउटकम्स हैं, तो उसका काउंट कर लो और उसको टोटल पॉसिबल आउटकम से डिवाइड कर दो, और टोटल पॉसिबल आउटकम्स जो हैं वो उतनी ही है जितने coins हैं, तो हंड्रेड बाई वन एटी यानी कि five by nine is the answer. अब इसका जो दूसरा पार्ट है उसको हम दो तरीके से सॉल्व कर सकते हैं। देखो सेकंड पार्ट में वो कहता है कि आप Probability फाइंड आउट करो कि जो सिक्का बाहर निकलेगा, जो सिक्का हम बाहर निकाल देंगे, क्या Probability है कि वो पाँच रुपये का coin ना हो। तो मुझे Probability निकालनी है कि it is not a five rupee coin. तो देखो इसको सॉल्व करने के दो तरीके हैं। पहला तरीका तो ये है कि आप ये काउंट कर लो कि कितने सिक्के हैं जो पाँच रुपये के नहीं हैं, तो सिर्फ इसको दस को छोड़ के बाकी सारे सिक्के ऐसे हैं जो पाँच रुपये के नहीं हैं, ठीक है। पाँच रुपये के दस सिक्के थे तो टोटल कितने हो गए, वन हंड्रेड एंड सेवेंटी coins ऐसे हैं जो फाइव रुपी coins नहीं हैं, राइट। तो इसका मतलब इसकी फेवर में वन हंड्रेड एंड सेवेंटी coins हैं डिवाइडेड बाय वन हंड्रेड एंड एटी, तो आंसर आ गया seventeen by eighteen, that's my answer. अब देखो आप चाहो तो क्वेश्चन यहीं छोड़ सकते हो, मैं सिर्फ आपको एक और मेथड बता रहा हूँ, कॉम्प्लीमेंट्री इवेंट्स के थ्रू भी आप इसको सॉल्व कर सकते हो। कि मान लो अगर मैं ये Probability निकाल लूँ कि जो सिक्का निकले वो पाँच रुपये का हो, ठीक है, तो पाँच रुपये का सिक्का निकलने की Probability क्या है, पाँच रुपये कितने सिक्के हैं, दस डिवाइडेड बाय टोटल सिक्के जितने हैं, तो यानी कि वन बाय एटीन। तो पाँच रुपये का सिक्का ना हो यानी कि नॉट रुपी फाइव coin, तो मैंने इसका कॉम्प्लीमेंट्री इवेंट ले लिया, ठीक है, इवेंट ई, और ये इवेंट क्या है, नॉट ई, तो मैंने नॉट ई ले लिया। तो नॉट, ये एक्सक्लेमेशन का साइन जब डालते हैं ना तो इसका मतलब होता है नॉट फाइव रुपी coin, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, one minus probability of five rupee coin, तो वो कितना हो जाएगा, one minus one by eighteen which is equal to seventeen by eighteen. तो चाहे आप इसको ऐसे सॉल्व कर लो, चाहे आप वैसे सॉल्व कर लो जैसे मैंने पहले किया था, बोथ मेथड्स आर ओके, ठीक है। तो कॉम्प्लीमेंट्री इवेंट्स के कॉन्सेप्ट के थ्रू भी आप इसको सॉल्व कर सकते हो। So that's it from this tutorial, keep watching Mathemafia.